साथियों नमस्कार, मैं हूं एडवोकेट अशोक चौधरी। साथियों आज अपन बात करेंगे भाई, नए टॉपिक पे बात करेंगे। साथियों मेरे मैं अभी बैठे बैठे ट्विटर देख रहा था, उस पर एक ट्रेंड कर रहा है एक ट्विटर, मेरी बिल्ली मेरी म्याऊं। हमारे राजस्थान में राजस्थान में क्या है तो इंडियन कहावत है मेरी बिल्ली मेरी म्याऊं। इस मैटर पे बात करेंगे कि माजरा क्या है। इससे पहले रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि हर रोज़ आपको विदेश से रिलेटेड सही जानकारी मिलती रहे। तो भाई देखिए, मैं बता दूं कि इंडिया में अभी आज की लेटेस्ट न्यूज़ है 18 अप्रैल, एजाज खान गिरफ्तार हो चुका है। एजाज खान बॉम्बे वाला जो अपने आप को हीरो बताता है, फिल्में भी की होगी उन्होंने, अच्छी बात है। उन्होंने धर्म के खिलाफ या फिर लोगों के विपक्ष में भड़काऊ बातें, गंदी बातें जो भी हैं वो उन्होंने की, तो उसमें खार थाने बॉम्बे में उसके खिलाफ एफआईआर हुई, आज उसको गिरफ्तार कर लिया गया। बात ये नहीं है, खुश होने की बात नहीं है। आप क्या कर रहे हो? इंडिया की ये हालात हैं, इंडिया में हर तरह से आज़ादी है, कोई किसी को गाली दे, किसी धर्म के खिलाफ भी गाली लोग दे रहे हैं एक दूसरे को सोशल मीडिया पे। रियल लाइफ में ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ सोशल मीडिया पे। सोशल मीडिया से बाहर निकल जाओगे ना तो आपको ऐसा कुछ भी नहीं दिखेगा। हर गांव में सब कुछ ठीक है, ठीक है। तो हर जगह कुछ गंदे लोग होते हैं, उसमें धर्म का कोई इश्यू नहीं होता कि वो फलाने धर्म का, वो ढिकड़े धर्म का। धर्म किसी को बैर रखना आपस में नहीं सिखाता। धर्म में कई ये बातें नहीं लिखी गई हैं, ये तो इंसान की सोच है ना, वो उसको कट्टर बना देती है, वो एक दूसरे के खिलाफ जहर उगलने लग जाते हैं। मैं बात करूंगा Gulf countries से रिलेटेड। गल्फ में Dubai, Qatar, Muscat, Bahrain, Kuwait, ये सब मोमडन कंट्रियाँ हैं और वहाँ पे हिंदू लोग भी रहते हैं, मुस्लिम मुस्लिम भाई भी रहते हैं, सब लोग वहाँ पे रहते हैं। एक अभी ट्रेंड अभी एक ट्रेंड टॉपिक चल रहा है, उधर के जो सिख शेख हैं, जो मोमडन्स लोग हैं, वहाँ के लोकल आदमी, एक कोई सुरभि उपाध्याय ऐसा कुछ नाम है, मैं स्क्रीनशॉट साथ में शेयर कर दूंगा। हालांकि शेयर करने की ज़रूरत नहीं है भाई, विश्वास करना तो करो वरना मत करो, मुझे मेरा कोई नुकसान नहीं होगा। मैं आप लोगों को ये समझाना चाहता हूँ कि मैंने एक वीडियो आज भी डाला था कि पढ़े लिखे लोग भी मूर्ख होते हैं। कौन कहता है पढ़े लिखे लोग नहीं हैं? अमेरिका वाले कितने मूर्ख हैं, इंडिया वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा लोग वही मरे हैं जो सबसे ज़्यादा वर्ल्ड में पढ़े लिखे लोग हैं। आप लोगों में भी बहुत सारे पढ़े लिखे लोग हैं जो ट्विटर चलाते हैं। आपको पता है ट्विटर एक ट्विटर प्रोफेशनल ट्विटर है, ये इसको प्रोफेशनल लोग चलाते हैं, नॉर्मल लोग नहीं चलाते। जैसे फेसबुक आम आदमी चलाता है, ट्विटर आम आदमी नहीं चलाता। उसमें पढ़े लिखे इंडिया के हैं जो अपने आप में वहाँ पे इंजीनियर की जॉब के पोस्ट पे हैं या उनको ही अच्छी इंग्लिश आती है, समझ लीजिए। ट्विटर ट्वीट कर रहे हैं कि कोरोना जमातियों ने भारत में ये कर दिया, इस्लाम के, मतलब क्या ज़रूरत है भाई आपको? किसी मान लीजिए मैं गलत हूं तो हिंदू की हिंदू को गाली देने की कहाँ जरूरत पड़ गई? मैं गलत हूं तो मुझे गाली दो ना आप। आप इस्लाम के देश में, मतलब मेरी बिल्ली मेरी ब्याह, आप इस्लामिक कंट्री में रह के उनके ही कमा, वो वहाँ आप जॉब कर रहे हो, वो आपको पैसा दे रहे हैं, वहाँ से पैसा कमा के आप इंडिया भेज रहे हो, अपने घर को आप ग्रो कर रहे हो, इंडिया को ग्रो कर रहे हो और उन्हीं को आप गाली दे रहे हो, यानी उनको मतलब इस्लाम को गाली दे रहे हो आप। ये कहाँ का न्याय है भाई? अगर इंडिया में किस किन्होंने कुछ थोड़ा हो सकता है थोड़े बहुत लोगों ने गलती कर दी, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप वहाँ बैठ के पूरे इस्लाम के इस्लाम को आप गाली दे रहे होंगे।
एक ट्वीट चल रहा है, उसका हैशटैग लगा के बाकायदा वहाँ के पर्सनल जिसमें लॉयर हैं, मंत्री संतरी, बड़े जो अधिकारी, अच्छे प्रोफेशनल लोग हैं, वो गो बैक हिंदुत्व है, यानी आप हिंदुत्व का प्रचार कर रहे हो, इस्लाम वहाँ रह के प्रचार भी नहीं कर रहे हो, आपको पता ही नहीं है प्रचार क्या है क्या नहीं है, लेकिन आप वहाँ बैठ के एक आदमी के पेटे पूरे इस्लाम को गाली दे रहे हो और उन्होंने लोगों ने आपका स्क्रीनशॉट लिया, फिर उसको ट्रेंड कर रहे हैं। ये देखिए जी, इंडिया के हिंदू हमारे देश में रह के हमारा ही खाते हैं, हमारे काम करते हैं, हम बदले में तनख्वाह देते हैं, फ्री में तो काम नहीं करते। और फिर अब वहीं वहीं से आप अपने ट्रेंड बैठे बैठे कर रहे हो लॉकडाउन के दौरान, इस्लाम में ये है, उसने जमातियों ने ये कर दिया, आपको कहाँ ज़रूरत है भाई? ये बातें तो अभी की टाइम इंडिया में भी नहीं चल रही हैं। आप आप देखिए इंडिया में कितने मुकदमे हो रहे हैं, कम से कम दो तीन हज़ार मुकदमे इंडिया में हो चुके हैं, जिसमें से हमारे राजस्थान में हो गए छः सौ सात सौ मुकदमे भड़काऊ पोस्ट करने वालों के खिलाफ। जमानत और नहीं होती है, ये और बता दूं मैं आपको, छः महीने पहले इंडिया में तो भाई वो तो इस्लामिक कंट्री है, वहाँ तो साला छोटी सी मिस्टेक करने पे बड़ी बड़ी सजाएं मिल जाती है वहाँ, तो आपको पता नहीं इस बात का। तो थोड़ी बहुत शर्म कर लो, वहीं बैठे क्यों उनको बर, और लोगों, एक आदमी, एक मारवाड़ी में कहावत है ना, एक नींबू है ना, नींबू सौ सौ किलो दूध को है ना, वो उसके एक बूंद है ना, वो उसको फाड़ देता है पूरा का पूरा। यानी एक गलत आदमी सब लोगों को गलत साबित कर, वो हिंदू में लागू होती है, वो मुसलमान में लागू होती है। एक आदमी गलत होने का मतलब ये नहीं हो जाता कि उसका पूरा समाज या फिर उसका धर्म पूरा गलत है। आप सोच लो, समझ लो, आपके पास में जो पढ़े लिखे बंदे बैठे हैं ना, वो सुरभि उपाध्याय कौन है, उसने कोई कमेंट कर दिया जमाती इंडिया फलाना ढिमका इस्लाम, क्या जरूरत थी भाई आपको करने की? और वहाँ के लोगों ने, उनको इंग्लिश नहीं आती क्या? आप ये समझ लीजिए कि आप दुबई में बैठे कमे आप ट्विटर चला रहे हो तो वो ट्रेंडिंग वहाँ ज़्यादा करेगा, इंडिया में इतना नहीं करता, वो उतना वहाँ करेगा, क्योंकि उसकी लोकेशन दुबई की आ रही है। ये दिमाग में क्यों नहीं बैठाते आप? उन, उनके आपके वो सामने आ गया, अभी अभी वो ट्रेंड चला रहे हैं कि हिंदुओं को वापस भेजो। एक आदमी की गलती हुई है ना, बिल्कुल गलत, तो ऐसा न करें, भविष्य में भी ध्यान रखें, ये वीडियो लोगों तक पहुंचाएं ताकि जो ये बात हिंदू मुस्लिम की नहीं है, बात है गलत बात करने की। अगर कोई इंसान गलत होता है तो पूरा एक परिवार में एक आदमी गलत है तो क्या पूरा दस परिवार के सदस्य हैं सबके सब गलत हो गए? क्या बात करते हो यार? आप वहाँ कमाने के लिए गए हो, चौधर करने के लिए गए हो? चौधर करनी है तो इंडिया आके करो ना, नेता बन जाओ वहाँ पे, एक दूसरे के खिलाफ इल्जाम लगाते रहो। ये नेताओं का काम है रोटियां सेकना धर्म के नाम पे, एक दूसरे को लड़वाना, वो हाँ जी ये वो, आपको पता नहीं है इन चीज़ों का। और इसमें फंसता कौन है? गरीब बंदे फंसते हैं। हो सकता है पोस्ट करने वाला तो कोई इंजीनियर होगा, वो दस हज़ार पंद्रह हज़ार रियाल वहाँ कमा रहा होगा, उसके घर भी अच्छा होगा। अगर वो उसको इंडिया भेज भी दिया वहाँ की गवर्नमेंट ने, उसके खिलाफ जेल में डाल के फाइन लगा के ब्लैक लिस्ट करके इंडिया भेज दिया, समझ रहे हो, तो वो तो यहाँ के कोई काम कर ले, या फिर उसके पास कोई डिग्री है, या फिर उसका घर स्थिति अच्छी है कि उसको ज़रूरत नहीं है विदेश में जॉब करने की। लेकिन गरीब बंदों को क्या होगा, एक माइंड में निगेटिविटी आती है कि नहीं आती है?
जैसे इंडिया में ये जमात के पेटे हो गया ना मैटर, कितना कितना बड़ा मैटर हो गया, मुसलमानों ने ये कर दिया, एक कुछ लोगों की वजह से पूरे मुसलमानों को आप बदनाम कर रहे हो। वही आप विदेश में बैठे कर रहे हो, एक हिंदू ने वहां बैठे कितने मुसलमान हैं उनके माइंड में नेगेटिविटी आप हिंदुओं के प्रति आएगी कि नहीं आएगी कि आप हिंदू ऐसे हो, जबकि आप गरीब घर के बंदे हो, सब कमाने के लिए गए हैं। और 90% लोग 20 से 30 हज़ार की जॉब करते हैं, 90% लोग, मैं बोल रहा हूँ ये गारंटी के साथ, गल्फ में जो भी बैठे हैं। और आप इस्लामिक कंट्री में बैठे हो जो अपने धर्म को सबसे ज़्यादा, वो आपको गलत बोलते हैं क्या? मुझे नहीं लगता वो आपको गलत बोलते होंगे। अगर गलत बोलते होते ना तो इस्लामिक कंट्री में हिंदू काम नहीं कर रहे होते, ये तो आप भी जानते हो इस बातों को। तो इंडिया में हिंदू मुस्लिम हो सकता है, विदेशों में नहीं होता ऐसा। कहाँ होता है भाई गलत में? हमने तो ऐसा नहीं सुना कि उसने ये कर दिया उसने वो कर दिया। अपवाद हर जगह होते हैं, इंडिया में नहीं होते क्या? इंडिया में भी हिंदू बेकार हैं, मुसलमान बेकार हैं, कुछ लोग, कुछ लोग, सबकी बात नहीं कर रहा हूं मैं, थोड़ा सा इस बात को समझें। अगर आपके साथ का बंदा ऐसी कोई हरकत कर रहा है, गलत हरकत, धर्म के खिलाफ विवादित टिप्पणी करना, उसको रोके टोके, नहीं मानता तो शिकायत कर दे साले की पुलिस में। एक, एक है ना, मोट के साथ में घुन पीसा जाता, आपने कहावत सुनी है ना? क्यों लोगों के दिलों में नफरत पैदा कर रहे हो? कमाने के लिए गए यार, गरीब घर के बंदे हो, कमाओ ना पैसे। आप करोड़पति होते तो फिर वहां जाने की जरूरत ही नहीं थी, सीधी सीधी बात है। ये तो दिखावा करने की जरूरत ही कहाँ है भाई? गल्फ में बैठ के एकड़ी चोदने की क्या जरूरत है आपको? अगर आप इतने करोड़पति हैं तो वहां नौकरी क्यों कर रहे हो? इंडिया आके करो ना, अपने घर में बिजनेस खड़ा कर लो करोड़ों रुपए लगा के। अभी मैं ट्विटर देख रहा था, मेरे सामने ये न्यूज़ आई है और मैंने सोचा क्या बताएं आपको भाई, मैं तो कोई स्क्रीनशॉट नहीं लगाऊंगा, आपको जचे तो देख लेना, वरना मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपको फ़र्क ज़रूर पड़ेगा। आप मुसलमान के घर में नौकरी कर रहे हो, मुसलमान आपको तनख्वाह दे रहा है मुस्लिम कंट्री में, ठीक है, आपको पता है यार पूरा का पूरा वहाँ तो है ही सिस्टम मोमडन है, उनके साथ आप उनके धर्म के खिलाफ गलत बातें करके वहाँ कमा लोगे, वो आपको उनके माइंड में नेगेटिविटी नहीं आएगी फिर। आप देखो, आप हिंदू हो, आपके घर में कोई मोमडन आदमी काम कर रहा है, आपकी कंपनी में काम कर रहा है और वो हिंदू के खिलाफ, आपके धर्म के खिलाफ वहाँ बैठे बैठे आपके सामने टिप्पणी करेगा, उसको फिर आप जॉब पे रख लोगे? उसको आप थाने में पुलिस में कंप्लेन नहीं करोगे उसकी? शॉर्ट में मेरा मोटिव इतना ही है भाई, धर्म सबका अच्छा है, धर्म किसी को गलत या बैर रखना नहीं सिखाता। ये इंसानों की करतूत हैं, जो अच्छे माइंड के होते हैं वो गलत हरकतें करते हैं, ऐसा ना करें। विदेशों में कमाने के लिए गए हैं, भाईचारा बना के कमाओ, किसी के खिलाफ गलत न बोलो। वहाँ बैठ के सोशल मीडिया पे गलत है करना यार, आपको पता है इंडिया में भी अभी की अभी तो इंडिया में भी सकते हैं, इंडिया में फिर भी चल जाता है, डेमोक्रेसी ठीक है, पॉपुलेशन ज़्यादा है, लोग ध्यान नहीं देते, लेकिन वहाँ नहीं चलता ऐसा। वो किसी के खिलाफ गलत बोलते नहीं, सुनते भी नहीं है, उनको पसंद नहीं है, सीधा उठा के जेल में डालेंगे, सोटे और पड़ेंगे आपको कोड़े, जिसको बोलते हैं पिछवाड़े पे, समझ में नहीं आएगा। ब्लैक लिस्ट होना क्या मतलब है यार इन चीज़ों का। तो मेरे हिसाब से आपको मेरी बातें समझ में आई होगी। वीडियो अच्छा लगे लाइक करें, अन्य लोगों को ज़रूर शेयर करें, ताकि अगर कोई गलत करने की सोच रहा है तो उनको भी थोड़ा भाई ध्यान रख लें इन बात का यार।
ठीक है साथियों, इतनी ही मेरी बात थी। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर करें। अगर आपका कोई मायने में कोई बात है तो भाई कमेंट कर दें, मैं उस पर भी नेक्स्ट वीडियो में अपन विचार बात कर लेंगे। ठीक है साथियों, जय हिंद, वंदे मातरम।